नमस्कार, आप सभी को स्वामी दयानंद सरस्वती जी की जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। उन्हीं के बारे में गहराई से जानने के लिए आज हमारे मध्य उपस्थित हैं माननीय विनय आर्य जी। आप राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं आर्य समाज के। तो भाई साहब, जैसा कि हम जानते हैं, स्वामी जी किसी परिचय के मोहताज नहीं। गुलाम भारत में जन्मे, आज़ाद विचारों से प्रेरित, वो उन चंद लोगों में से कुछ थे जिन्होंने उस समय, जिस समय गुलामी की बेड़ियों में पूरा भारत जकड़ा हुआ था, निडर होकर समरसता की बात की, समाज को एकत्रित करने की बात की। मैं चाहूँगी भाई साहब, आप मुझे उस समय में एक बार लेके जाइए जब स्वामी जी स्वामी जी नहीं थे परंतु मूल शंकर थे, और क्या ऐसा उनको प्रेरित किया कि आज हम उनको इतने सालों बाद भी याद करते हैं।
धन्यवाद आपका, आपने इस विषय को आज आवश्यक समझते हुए दर्शकों के लिए इस कार्यक्रम में आप पधारी, मैं आपका धन्यवाद भी करता हूँ। जब आप बात करें maharshi dayanand saraswati जी की, तो निश्चित रूप से जब maharshi dayanand saraswati जी का जन्म हुआ उस समय इस देश की जो परिस्थितियाँ थी वो एक अलग तरह की परिस्थितियाँ थी। आज के परिप्रेक्ष्य में उनका सहज अनुमान लगाना आसान नहीं है, फिर भी बताने पर, समझाने पर और उस परिस्थितियों का वर्णन करने पर हम उस समय पे पहुँच सकते हैं। maharshi dayanand saraswati का जन्म हुआ टंकारा, एक राजकोट मोरवी स्थान है गुजरात में, उस ज़िले में। उस समय राज्य हुआ करते थे, रजवाड़े थे। और टंकारा नाम के गांव में जब उनका जन्म हुआ तो बचपन का नाम उनका मूलशंकर था। मूल नक्षत्र में पैदा होने के कारण से परिवार ने मूलशंकर नाम रखा। सहज ही 14 वर्ष की अवस्था में अचानक उनको एक ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं जिसको हम ईश्वर मान रहे हैं, कहीं ना कहीं अभी उसके बारे में और ज़्यादा गहराई में जाने की ज़रूरत है। बस उनके मन में भाव उठा, एक घटना हुई, उस घटना से मन में भाव उठा कि मुझे सच्चे ईश्वर को जानना है, सच्चे शिव को जानना है। बस उस भाव को लेकर के उनके मन में नए नए प्रश्न पैदा होने लगे और नए जब प्रश्न पैदा होते हैं तो ही उत्तर पाने के लिए व्यक्ति प्रयास करता है। और वो उस उत्तर को पाने के लिए कि मैं सच्चे ईश्वर को जानूं, मैं सच्चे शिव को जानूं, वो टंकारा छोड़ करके निकल पड़े। निकल पड़े 19 वर्ष की अवस्था में। और उस समय जो कुछ उन्होंने सोचा था, जो उन्होंने समाज में देखा, जगह-जगह गए, अखाड़ों में गए, मंदिरों में गए, धर्मशालाओं में गए, आश्रमों में गए, सन्यासियों से मिले, विद्वानों से मिले, सब जगह उनके लिए नए प्रश्न ही पैदा होते गए। आस्ता आस्ता जब और ज़्यादा भ्रमण पूरे देश का करने लगे तो कहीं ना कहीं उनके मन में भाव पैदा हुए कि क्या ये देश वही है जिसको भारत कहा जाता है? ये तो ऐसा गुलाम तो नहीं था कभी, ये तो बड़ा वैभव संपन्न देश था, ये तो विश्वगुरु था, सारी दुनिया तो यहाँ पर ज्ञान विज्ञान लेने आती थी। जब उनको इस बात का विश्वास हो गया कि ये देश वही है जब सारी दुनिया यहाँ पर ज्ञान विज्ञान लेने आती थी, तो आज ही किसकी ये हालत क्यों? बस ये क्यों की हालत जानने के लिए ही उनके मन में एक नए से नए प्रश्न फिर से पैदा हुए। और फिर उन्होंने हर उस परिस्थिति को देखा जो परिस्थिति कभी इस देश को विश्वगुरु बनाती थी।
और जिनके ना रहने से आज हमारी ये गुलामी की स्थितियाँ, गरीबी की स्थितियाँ, असहायता की स्थितियाँ हो चुकी हैं। बस इस अंतर को उन्होंने पाटने के लिए पूरा जीवन लगा दिया। इसलिए मैं थोड़ा सा जब आपने कहा कि महर्षि दयानंद के समय में लेकर के चलिए, खासकर मूल शंकर के जीवन को, तो उनका जन्म टंकारा में हुआ। वहाँ उनकी पढ़ाई शिक्षा दीक्षित ब्राह्मण परिवार में होने के कारण से वेदों की हुई, लेकिन जिस प्रकार के वेद उस समय अर्थ थे उपस्थित, उसी उन्हीं को उन्होंने पढ़ा और मन में सच्चे शिव की और सच्चे ईश्वर की कामना पैदा हुई कि जानना चाहिए, उसके कारण से उन्होंने घर छोड़ करके पूरे भारत का भ्रमण किया। फिर गुरु विरजानंद जो मथुरा में निवास करते थे, उनके द्वार पर जाकर के उनको वो सच्चाई सामने आई कि ओह, वेद के वास्तविक अर्थ जानने का जो रास्ता था वहाँ से उनको प्राप्त हुआ। और उसके पश्चात उनको ये स्पष्ट हो गया कि वेद ही इस सृष्टि के ज्ञान का मूल है और वेद के ना मानने के कारण से ही भारत की ये परिस्थिति बनी। जब तक वेद पूरे भारत का मार्गदर्शन करता था, वेद के आधार पर भारत का संचालन होता था, तब तक हम विश्वगुरु थे। और वेद के ना मानने के कारण से, वेद के विपरीत ज्ञान के परि, परिचलन होने के कारण से आज हम गुलामी की अवस्था में आ गए हैं। ये उनके जीवन के उस उस हिस्से का मूल सार उनको मैं समझता हूँ उनका, उनके जीवन का मूल सार ये था। जी।
तो विनय जी, जैसे 1875 में हम सुनते हैं कि स्वामी जी ने बम्बई में आर्य समाज की स्थापना करी, क्या उस समय कुछ ऐसी घटनाएँ हुई या ऐसा उनको क्यों लगा कि इसकी आवश्यकता आज के समय में ऐसे समाज को इकट्ठा करने की या समाज की स्थापना करने की?
जी। देखिए, महर्षि दयानंद सरस्वती जी टंकारा से निकले, 1824 में जन्म हुआ। 14 वर्ष की अवस्था में बोध हुआ शिवरात्रि के दिन उनको। 19 वर्ष की अवस्था में वो टंकारा छोड़ करके निकल गए। 20 वर्षों तक लगातार भ्रमण करते रहे और उसी दौरान अंतिम उस 20 वर्षों के अंतिम चरण में आकर के उनके गुरु विरजानंद से भेंट हुई और लगभग ये जीवन का 40 वर्ष का समय आ चुका था। यानी लगभग 40 वर्ष के समय के पश्चात वो ये जान पाए थे कि सत्य क्या है। और अब उनके जीवन का एक अकेला वाक्य बन गया था कि सत्य को जानना और सत्य को मानना। यानी अब उनके जीवन का अकेला उद्देश्य था जो सच है उसको जानने का प्रयत्न कर लेना और जो सत्य सिद्ध हो जाए उसको मानने के लिए पूरा जी जान लगा देना, उसके सामने फिर कोई भी बाधा आए वो सब बाधाएँ पार करने का श्रम स्वामी जी ने उस समय किया। उन्होंने सत्य के प्रचार करने के लिए देखा जो जो कुरीतियाँ हमारी समाज में धर्म के नाम पर आ चुकी हैं। बेटी को पढ़ने नहीं देना, भाई क्यों नहीं पढ़ने देना, क्योंकि धर्म कहता है। भाई कौन सा धर्म कहता है बताइए सही, वेद में लिखा, स्वामी जी ने कहा बताइए कौन से वेद में लिखा है स्त्री को वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है। उन्होंने स्पष्ट घोषणा की, उस परमात्मा की सृष्टि में महिला और पुरुष दोनों बराबर हैं, जो अधिकार पुरुष को हैं वैसे ही अधिकार ज्ञान प्राप्त करने का स्त्री को भी है। विरोध हुआ, स्वाभाविकता होना ही था। जो एक बहुत बड़ा वर्ग नहीं चाहता था कि महिला भी पढ़ करके आगे बढ़े, और ऋषि दयानंद स्पष्ट कर रहे हैं कि महिला को पढ़ना ही है, तो स्पष्ट विरोध होना स्वाभाविकता हुआ। लेकिन ऋषि दयानंद उसके पीछे दबे नहीं, क्यों? उनको सिद्ध हो चुका था कि सत्य तो यही है कि वेद में लिखा है दोनों को बराबर अधिकार है। पहला। फिर शिक्षा में हम बहुत पीछे जा चुके थे। फिर उन्होंने देखा कि भारत जब विश्वगुरु था, क्यों था? इसलिए था कि, कि भारत में गुरुकुल प्रणाली थी। मुगलों के शासनकाल के दौरान, अंग्रेजों के शासनकाल के दौरान हमारी वो गुरुकुल प्रणाली नष्ट कर दी गई, समाप्त कर दी गई। उन्होंने सम, उन्होंने समझा कि गुरुकुल प्रणाली के कारण भारत विश्वगुरु था। आज इस विपन्नता की स्थिति इसलिए कि हमारे पास गुरुकुल गुरुकुल प्रणाली नष्ट हो गई है ताकि शिक्षा व्यवस्था हमारी समाप्त हो गई। उन्होंने उसी अवस्था को वापसी लाने के लिए गुरुकुल प्रणाली का विकास किया। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता जिन जिन चीज़ों को ऋषि दयानंद करते चले जा रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता आयु बढ़ रही थी, उनको ये लगा कि मेरे बाद भी ये सब काम चलते रहें, इसके लिए मुझे कुछ अपने विचारों के साथियों को जोड़ने की आवश्यकता है जो मेरे बाद इन कार्यों को आगे बढ़ा सकें। तब 1875 में ऋषि दयानंद ने जिन जिन बातों का प्रचार किया था, जिन जिन कार्यों को आरंभ किया था, जिन जिन मूल्यों की स्थापना की थी, जिन जिन मूल्यों को वेदों से निकाल करके बताया था, उनको सतत आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने एक समूह के लोगों को मिलाकर के एक संस्था की स्थापना की जिसका नाम था आर्य समाज। आज उस संस्था को भी लगभग डेढ़ सौ वर्ष पूरे होने जा रहे हैं। तो इसलिए कि मेरे बात, क्योंकि वो जानते थे जीवन अक्षुण्ण है, अक्षुण्ण नहीं है, माफ़ी चाहूँगा, जीवन अक्षुण्ण नहीं है, हमेशा रहने वाला नहीं है, जाना है, तो मेरे बाद इन कार्यों को आगे कौन बढ़ाएगा? तो जो लोग उनके कामों को आगे बढ़ाने की इच्छा रखते थे उनको जोड़ करके उन्होंने कुछ नियम बनाए और उन नियमों के आधार पर आर्य समाज की संस्था की स्थापना बम्बई में की गई।
बहुत अच्छे से आपने समझा दिया भाई साहब। एक और बात सामने आती है जो बहुत कम लोग आज के समय में जानते हैं कि जो स्वराज की स्थापना की गई, जो स्वराज की मशाल भगत सिंह, सुखदेव, बाकी जितने क्रांतिकारी हुए इन्होंने लेके चलाई है, इसकी नींव कहीं ना कहीं स्वामी जी की रखी हुई थी।
जी,
तो इसके विषय में आप थोड़ा सा प्रकाशित कीजिए।
देखिए, ये एक बहुत महत्वपूर्ण तथ्य की ओर आपने ध्यान आकर्षित किया, हमारे दर्शकों का भी मेरा भी। थोड़ा सा लौट के चलते हैं। महाभारत का युद्ध हुआ। महाभारत के युद्ध के पश्चात जो परिणाम आए वो ये आए कि हमारे सारा ज्ञान विज्ञान नष्ट हो गया, हमारे बड़े बड़े योद्धा नष्ट हो गए, बड़े बड़े राज्य नष्ट हो गए, राजा नष्ट हो गए, गुरुकुलों के आचार्य आचार्य मृत्यु को प्राप्त कर गए, जिनके कारण से एक बहुत एक स्टेबल देश के अंदर अनस्टेबिलिटी जिसको हम कहते हैं पूरी तरह से व्याप्त हो गई। ऐसी अवस्था में ज्ञान के नाम पर अज्ञान का उदय होने लगा।
जिसने जो कह दिया वो ये कहने लगा कि ऐसा वेद में लिखा है। लोग वेद के ऊपर एक अंधा विश्वास करते थे तो उस पर विश्वास करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता वेद में लिखी बातों को गलत बता करके गलत चीज़ें, परंपराएं स्थापित होने लगी और इन्हीं का परिणाम हुआ कि धर्म आस्ता आस्ता समाप्त होने लगा। जब धर्म आस्ता आस्ता समाप्त होने लगा तो नए मतों का उदय हुआ। पहले दुनिया में केवल एक ही मत था, वैदिक मत, यानी वेद पर चलने वालों का, चाहे वो पांडव थे चाहे वो कौरव थे, दोनों एक ही मत को मानने वाले थे, वेद को। अगर रामायण काल में भी चले जाएं, चाहे रावण था चाहे राम था, दोनों वेदों के, वेद के ही ज्ञाता थे, अंतर नहीं था, कोई अलग मत नहीं था, कोई अलग धर्म नहीं था। ऋषि दयानंद का जब जन्म हुआ तब उन्होंने मूल रूप से इस बात को समझ लिया था कि ये सारे ही मत वेद के विपरीत हैं और मैं मूल वेद को मानता हूं। तो वेद में जो लिखा है वो ही तर्क के साथ है, वेद के जो विपरीत बात लिखी है वो तर्क के साथ नहीं है। इसलिए महर्षि दयानंद ने अपना मूल मत बना लिया कि वेदों की ओर लौटो और वेद में जो है उसको ही मान्यता करने से ही भारत पुनः विश्वगुरु बन सकता है। और जो बड़ी बात उन्होंने कही कि वेद ज्ञान और विज्ञान का मूल स्रोत है, यानी दुनिया में जो भी कुछ आपको दुनिया में ज्ञान दिखता है, किसी भी तरह का ज्ञान उठाइए, चाहे मैथमेटिक्स उठाइए, साइंस उठाइए, साइंस का कोई भी सिद्धांत उठाइए, मैथमेटिक्स का कोई भी अर्थमेटिक, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री आदि कुछ भी कोई भी हिस्सा उठा लीजिए, उसका सारा का मूल ज्ञान वेद के अंदर निहित है। वेद के सूत्र से ही किसी भी ज्ञान की उत्पत्ति होती, चाहे वायुयान विमान, विमान बनाने की विद्या हो, चाहे रॉकेट बनाने की विद्या हो, चाहे बिजली का, बिजली का जो विद्युत है, विद्युत की विद्या हो, ये सारी मूल जो हैं विद्याएं वेद में निहित हैं। तो उन्होंने कहा जब मूल वेद में निहित है तो वेद को वापस लाने से ही वापस हम विश्वगुरु दोबारा से बन सकते हैं, क्योंकि प्राचीन काल में उस वेद ज्ञान के आधार पर हमारे यहाँ जो बड़े-बड़े विश्वविद्यालय थे उनमें सारी दुनिया के लोग पढ़ने आते थे, क्योंकि सारी विश्व के लोग वहाँ पढ़ने आते थे, इसलिए उन विद्यालयों का नाम विश्वविद्यालय हो गया था। और जब सारी दुनिया के लोग भारत में पढ़ने आते थे इसलिए हमें विश्वगुरु कहा जाता था। अब ये सारा ज्ञान विज्ञान महाभारत के बाद नष्ट होता चला गया। हमारी भाषा छीन ली गई, अरबी फारसी ला दी गई, संस्कृत समाप्त कर दी गई, गुरुकुल प्रणाली समाप्त कर दी गई। आहिस्ता आहिस्ता हमारे देश के ऊपर शासन हो गया अंग्रेज़ों का। अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने मुगलों को हटाया, अपना शासन कर लिया, उन्होंने नीति वही जारी रखी। उन्होंने संस्कृत हटा करके अरबी लाए थे, इन्होंने संस्कृत हटा करके अरबी हटा करके अंग्रेजी को हमारे ऊपर लादना शुरू कर दिया। यहाँ आकर के सन सत्तावन का युद्ध हो गया, थोड़ा सा रिवोल्ट हुआ भारतवासियों के मन में और सत्तावन का युद्ध हो गया। जब सन सत्तावन का युद्ध हो गया तब देखने की एक बहुत बड़ी बात थी जो दर्शक इसको गहराई से जानेंगे। सन सत्तावन के युद्ध में हमारे पास में दो ऑप्शंस थी। जो युद्ध लड़ रहे थे सन सत्तावन का, उनका नारा था बहादुर शाह जफर को यहाँ का हम बादशाह घोषित करेंगे। अंग्रेज चाहते थे हमारी सत्ता अक्षुण्ण रहे, तो भारतवासी दो हिस्सों में बंट गए थे। मूल रूप से एक वर्ग चाहता था हमारा भारत विजयी हो और बहादुर शाह जफर राजा बने, और दूसरा वर्ग जो कुछ पढ़ा लिखा वर्ग था, जो अंग्रेज़ों के स्कूलों में, कॉलेजों में पढ़ चुका था, विक्टोरिया कॉलेज कोलकाता आदि में, जो अंग्रेज़ों की विचारधारा से प्रभावित हो चुका था, वो चाहता था अंग्रेज़ सरकार बनी रहे, क्योंकि उन मुगल आतताइयों से शायद कुछ बेहतर है ये। अब बड़ी बात यह थी कि कोई भी वर्ग ये सोचने वाला नहीं था कि ना मुगल होने चाहिए ना अंग्रेज होने चाहिए, सत्ता तो हमारी होनी चाहिए। ये जो चिंतन पैदा हुआ, ये चिंतन देने वाले आधुनिक काल में अगर कोई महान पुरुष हुए हैं तो उनका नाम केवल ऋषि dayanand saraswati है, जिन्होंने इस अवस्था को देख करके जब सन सत्तावन में महारानी के हाथ में सरकार आ गई ईस्ट इंडिया कंपनी से निकल करके, तो महारानी ने एक चार्टर दिया कि अब भारतवासियों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अब ईस्ट इंडिया कंपनी जो आपके ऊपर अत्याचार करती थी अब उसका शासन समाप्त हो चुका, अब ये सत्ता हमारे पास आ चुकी है और हम भारतवासियों का पालन वैसे ही करेंगे जैसे माता अपने पुत्रों का पालन पोषण करती है। जब ये घोषणा हुई तो जो भारतवासियों को मन में गुस्सा था वो थोड़ा सा शांत होने लगा। और ऐसे ही समय में ऋषि दयानंद ने जब उस अवस्था को देखा, तब उस अवस्था में उन्होंने एक वाक्य की रचना करके अपने महान और ऐतिहासिक ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में लिखा, और वो वाक्य ये था, कोई कितना भी करे परंतु जो स्वदेशी राज्य होता है वह ही सर्वोपरि व उत्तम होता है। अब ये कोई कितना ही करे से शब्द शुरू हो रहा है, इससे पहले कुछ नहीं है ऋषि दयानंद के वाक्य में, इतना से शुरू है। तो कोई कितना ही करेगा किसके बारे में लिख रहे हैं? महारानी के वाक्य के बारे में लिख रहे हैं। महारानी कह रही है कि मैं तुम्हारा पालन पोषण माँ के समान पुत्रों के जैसा करूंगी, जैसे मैं अंग्रेज, अ, अपनी प्रजा का करती हूँ। ऋषि दयानंद लिख रहे हैं कोई कितना भी करे, स्पष्ट कर दिया कि महारानी तुम्हारे कहने से हम तुम्हारे बहकावे में आने वाले नहीं हैं। मैं स्पष्ट अपने देशवासियों को निवेदन पूर्वक कह रहा हूं, कोई कितना भी करे परंतु जो स्वदेशी राज्य होता है वही सर्वोपरि व उत्तम होता है। यहां से स्वदेशी शब्द का उपयोग होना प्रथम आरंभ हुआ। और ऋषि दयानंद ने अपने ग्रंथों में बार बार स्वराज्य की स्थापना होना, ये हमारा प्रथम विदेशी बाहर जाएं, स्वदेशी अपना राज्य करें, ऐसे अलग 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 ग्रंथों में कम से कम 18 या 19 बार इस स्वराज्य और स्वदेशी शब्द का उपयोग अपने ग्रंथों में किया। उससे पहले स्वराज्य होना चाहिए, हमारा होना चाहिए, देश हमारा था, कभी हम विश्वगुरु थे, ये बताने वाला भी कोई भी नहीं था। ये एक ऐसा ऐतिहासिक तथ्य है जिसको इतिहास से छिपाया गया, जिसको साहित्य जगत से छिपाया गया कहीं ना कहीं। आज ये उनकी 200वीं जयंती का वर्ष चल रहा है। मुझे लगता है कि ये वाक्य ऋषि दयानंद की जो देन थी, सबसे बड़ी देन, स्वराज्य को वापस लाना, आज हमारे मन में भाव पैदा हुआ इस समय हमारा राज्य होना चाहिए। क्या हमारा राज्य हो सकता है? क्या इस देश के हम स्वामी हो सकते हैं? और चिंतन बढ़ते बढ़ते भगत सिंह तक गया।
चिंतन बढ़ते बढ़ते रामप्रसाद बिस्मिल तक गया। चिंतन चलते चलते चंद्रशेखर आज़ाद, लाला लाजपत राय, स्वामी श्रद्धानंद, वीर सावरकर और एक इतनी बड़ी फौज, एक पूरा का पूरा एक पूरा चैप्टर है वो अलग के अलग ऋषि दयानंद से प्रभावित लोगों का, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए एक पूरा माहौल तैयार कर दिया। उनकी स्मृति में जो दो कॉलेज खुले, एक गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार और एक डीएवी कॉलेज लाहौर। ये जितने भी आरंभिक समय के क्रांतिकारी थे, उन सबका संबंध इन दो संस्थाओं से लगभग लगभग था। भगत सिंह जी नेशनल कॉलेज लाहौर में पढ़े, जो महात्मा जो लाला लाजपत राय जी ने बनाया था, और रामप्रसाद बिस्मिल आर्य समाज शाहजहाँपुर में रहे। तो ये तो एक बहुत छोटे छोटे दो एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने दे रहा हूँ। जब केवल एक ही हिस्ट्री पे कभी चर्चा की जाएगी तब सामने आएगा कि ऋषि दयानंद ने क्रांतिकारियों की लंबी फौज खड़ी कर दी थी। भगत सिंह जी के बारे में आता है, भगत सिंह जी भाई इनके मन में कैसे पैदा हुआ ऋषि दयानंद के ये देशभक्ति का भाव। भगत सिंह जी के पूज्य दादाजी सरदार अर्जुन सिंह जी ऋषि दयानंद के शिष्य बन गए थे। सिख थे, लेकिन ऋषि दयानंद की बातों से प्रभावित होकर उनके शिष्य बने, यज्ञोपवीत ग्रहण कर लिया, रोजाना घर में हवन शुरू कर दिया, यज्ञ शुरू कर दिया। मन में भाव आया कि मैं तो कुछ ना कर सका, लेकिन मेरे दोनों पोते भगत सिंह और जगत सिंह, दोनों भाई थे। जगत सिंह जी का नाम ज़्यादा प्रसिद्ध नहीं हो पाया संसार में। भगत सिंह और जगत सिंह जी के यज्ञोपवीत संस्कार के समय ऋषि उनके दादाजी ने संकल्प लिया था कि मैं इन दोनों बच्चों को देश पर वक्फ करता हूँ, यानी देश के ऊपर कुर्बान करता हूँ, इन दोनों को दान करता हूँ मेरे को। तो ऐसे ही भगत सिंह जी और फिर उनकी पूरी टोली, उनके नीचे के जितने भी श्रृंखला क्रांतिकारियों की चलती रही, वो एक लंबा चैप्टर हो जाएगा। तो ऋषि दयानंद की क्रांतिकारी शिष्यों की फौज की एक बहुत लंबी श्रृंखला है। डीएवी कॉलेज लाहौर से निकले हुए हमारे बहुत बड़े भाई परमानंद को आप भाई परमानंद का नाम ले लें, एक सुख जो राजगुरु का नाम ले लें, सुखदेव का नाम ले लें, एक लंबी चलते चले जाइए। बटुकेश्वर दत्त का नाम ले लें, एक महात्मा हंसराज का नाम ले लें, महात्मा हंसराज के बेटे जो जिन्होंने डीएवी की स्थापना की थी। मतलब मैं श्रृंखला के बारे में और ज़्यादा नहीं कहूँगा, सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, ऋषि दयानंद ने जो स्वराज्य की ज्योति दी थी, उस स्वराज्य की ज्योति को प्रज्वलित रखने के लिए अनेक लोगों ने अपना जीवन उस दीपक में आहूत किया, जिसका परिणाम हमारे देश की स्वतंत्रता के रूप में हमें प्राप्त हुआ। तो ये ऋषि दयानंद का वो काम था जिसके लिए सदैव राष्ट्र उनका ऋणी रहेगा।
विनय जी, मुझे ऐसा लगता है कि जो महर्षि दयानंद जी के विचार थे उस समय से बहुत आगे थे। चाहे फिर जैसे आपने बात करी वेदों के ज्ञान की या महिला के शिक्षा पर उन्होंने जो बल दिया, इन्हीं इस इन्हीं कार्यों की श्रृंखला में मैं एक, एक और कार्य जोड़ती हूँ उनका, जो उन्होंने शुद्धि का कार्य और घर वापसी का कार्य समाज में उस समय शुरू किया। उसकी क्या आवश्यकता उनको लगी और आज के परिप्रेक्ष्य में ये कितना वाजिब है, कितना सही है ये काम, इस पे आपके क्या विचार?
ऋषि दयानंद के जीवन के जब हम हजारों कामों को गिनते हैं तो उनमें से शुद्धि एक महत्वपूर्ण काम है। उनके सामने प्रश्न उत्पन्न हुआ। प्रश्न ये था, क्या शुद्धि होनी चाहिए?
स्वामी जी ने कहा स्वाभाविक है, इसमें तो कोई अस्वाभाविक है ही नहीं। उन्होंने बोला कि जो कोई मुस्लिम बन गया, कोई ईसाई बन गया, क्या वो वापस हिंदू बन सकते हैं? ऋषि दयानंद ने कहा जैसे वो विचार से बना था मुस्लिम, वैसे ही विचार वापस करके वो हिंदू बन जाएगा। उस समय के लिए उनका ये कहना बड़ी एक क्रांति थी, क्योंकि धर्म के नाम पर एक बहुत बड़ा वर्ग इसको बंद कर चुका था दरवाजे। नहीं, जो एक बार मुस्लिम बन गया वो वापस हिंदू नहीं बन सकता, जो एक बार क्रिश्चियन बन गया वो वापस हिंदू नहीं बन सकता। बड़ी हैरानी की बात थी, भाई हमारे यहाँ से कोई जा तो सकता है लेकिन हमारे यहाँ वापस नहीं आ सकता। लेकिन ऋषि दयानंद ने इस सारे भ्रम को पूरी तरह तोड़ करके अपने हाथों से एक बन चुके ईसाई की भी शुद्धि की, बन चुके मुस्लिम की भी शुद्धि करके वापस हिंदू बनाया। और उनके इस क्रांतिकारी कदम का किस कदर एक आग फैली कि उनके पश्चात में उनके सबसे निकटतम शिष्य स्वामी श्रद्धानंद जी महाराज ने अपने जीवन का उद्देश्य बना लिया, शुद्धि। शुद्धि यानी क्या शुद्धि? भाई एक जमाना था जब मुगलों की सत्ता थी, उस मुगलों की सत्ता में किसी को लालच से, किसी को डर से, किसी को बहकावे से, किसी को किसी कारण से अपनी सत्ता के लालच में ला करके उनको किसी बहका करके बना लिया गया था मुस्लिम। आज जब उनको ये लगा कि हमारे पूर्वजों के साथ अत्याचार हुए थे, गलती से या भूल से या डर से बनाए गए थे, आज हमारी अपनी सत्ता है, आज हमारा विचार परिवर्तित हो रहा है, तो क्यों ना हम उनको अपने परिवार में फिर से शामिल करें। सुबह का भूला शाम को घर लौटता है तो भला कौन परिवार उसको रोकना चाहेगा। लेकिन कुछ ऑर्थोडॉक्स हिंदू तो था, आज मैं उसकी ज़्यादा चर्चा करना उनको उपयोगी नहीं समझता हूँ, था जिन्होंने ऋषि दयानंद के इन कार्यों का विरोध किया। ऋषि दयानंद स्पष्ट कर चुके थे, इस दुनिया में मूल तो वैदिक धर्म ही था, भूल से यदि कोई बाहर चला गया तो उसको वापस लाना सबसे बड़ा धर्म है। और शुद्धि का यह कार्य आर्य समाज का एक मूल कार्य बन गया। स्वामी श्रद्धानंद का सारा जीवन शुद्धि कार्य में लग गया। और स्वामी श्रद्धानंद नहीं, अनेकों अनेक आज के समय में जब आप पूछते हैं कि इसका परिप्रेक्ष्य क्या है, आज के समय में गरीब व्यक्ति है, पेट में भोजन नहीं है, एक व्यक्ति उसको ये कहता है कि मैं तुम्हें भोजन दूंगा, तुम ईसाई बन जाओ। उस समय उसके बहुत बड़ी ज़रूरत भोजन है, लेकिन केवल उस लालच में वो ईसाई बन गया कि चलो मुझे भोजन मिल जाएगा। लेकिन जैसे ही उसको ये जानकारी मिलती है कि ये तो मेरा मेरा सारा का सारा जीवन ही बदलने के लिए मुझे ही बनने के लिए कह रहा है, जैसे उसका बोध होता है और उसको ये रास्ता मिलता है वापसी का, तो क्यों ना उसको रास्ता उपलब्ध कराया जाए भाई। तो इसलिए वो जो ऋषि दयानंद का रास्ता था आज पूरी तरह से व्यवहारिक है। आज ये बड़ा चिंतन का विषय है। ईसाई मिशनरियाँ इस देश के अंदर सेवा के नाम पर पिछले 75 सालों में जो कुछ करती रही हैं वो किसी से छुपा हुआ नहीं है।
इसलिए आज हमें जागरूक होकर के अपने उन भूले भटके भाइयों को, अपने उन मासूम बहनों को, अपने उन परिवारों को जो इसी प्रकार के कुप्रपंचों के कारण से अन्य मतों में दीक्षित हो चुके हैं, वापस लाना, स्वागत करना, उनको प्रेरित करना और उनको अपने अनुकूल वातावरण अपना उपलब्ध कराना, मुझे लगता है कि आज के समय की सबसे बड़ी ज़रूरत है, ताकि ये देश उनका था, उनका है, उनका रहे। ये सब हमारी जिम्मेदारी। इसलिए शुद्धि कार्य आज के समय की आवश्यकता है। मैं समझता हूँ घर वापसी आप कह लें, जो शब्द चाहे कह लें, आप उसको घर वापसी कहें, शुद्धि शब्द कहें, जिस मर्जी शब्द से पुकारें, तो मुझे लगता है देश की इस समय की सबसे बड़ी आवश्यकता, उसके लिए हम सबको एकजुट होकर के लगना चाहिए।
धन्यवाद भाई साहब। एक आखिरी प्रश्न हमारा कि जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी की शिक्षाएं थी, उनकी जो रचनाएं थी, उनकी जो उस समय को उस समय में दी गई टीचिंग्स थी, उनसे कुछ कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसी रचनाएं जो आज के युवा को आप देना चाहें, समझाना चाहें, जो आज के समय में बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हो।
देखिए, स्वामी दयानंद की अगर बहुत शॉर्ट में व्याख्या की जाए, बहुत ही शॉर्ट में, तो उनका जीवन एक ही शब्द के आसपास घूमता है और वो नाम है सत्य। अपने आप में सत्य शब्द इतना महत्वपूर्ण है स्वामी दयानंद जी के जीवन को डिफाइन करने के लिए। और दूसरा, अगर उनके निजी जीवन की हम कल्पना करें, थोड़ा सा मैं सहज रूप से बता दूं, उनका निजी जीवन एक बहुत ही शानदार प्रकार का जीवन था। निजी जीवन से मैं बात करूंगा उनके स्वास्थ्य की। छः फुट नौ इंच ऊंचा कद, अखंड ब्रह्मचर्य, मजबूत शरीर, वाकवाणी, बुद्धि गजब की, और इन सब के साथ में सत्य की मजबूती उनको विलक्षण महापुरुष का दर्जा दे देती थी। उनकी ओर से अगर मैं आज एक शब्द दुनिया को या कह सकूं तो एक ही शब्द है उनका, सत्य को जानो, सत्य को मानो। किसी के भी कुछ भी कह देने मात्र से कि ऐसा करने से ऐसा हो जाता है, उसको सत्य की खरी पर, उसको विज्ञान की कसौटी पे खरे उतरे, खते, खरे उतारे बिना अपने जीवन में ना अपनाएं। ये ऋषि दयानंद का मत था। अंधविश्वास और पाखंड और कुरीतियाँ हमारे देश को कहीं ना कहीं दोबारा गुलाम ना बना दें, ये जिम्मेदारी हम सब नौजवानों की है। इसलिए ऋषि दयानंद का चिंतन स्पष्ट था, जो सत्य है वो एक है, वो बदल नहीं सकता। उसको जानने का हर व्यक्ति को प्रयत्न करना चाहिए, हर नौजवान को प्रयत्न करना चाहिए। बस उनके जीवन का यही मैं संदेश दे सकता हूँ। स्त्री पुरुष की समानता, दोनों को पूरा अधिकार, सब व्यक्तियों को, चाहे वो किसी भी वर्ण से संबंधित है, उनको ऊंचा उठने का, ऊपर जाने का और समाज में आगे बढ़कर के कार्य करने का जो अपलिफ्टमेंट ऑफ द सोसाइटी, सबसे बड़ा ऋषि दयानंद का अगर मैं शुद्धि के बाद काम बता कहूँगा तो यही काम था कि उन्होंने अपने हर वर्ग के व्यक्ति को ऊपर उठाने के लिए, एक समान मानने के लिए आर्य नाम लिखने की परंपरा चलाई, ताकि कोई अपने आप को बड़ा ना माने और कोई अपने आप को छोटा ना माने। तो ऋषि दयानंद ने सारे समाज को समरसता देने के लिए एक मंत्र दिया था, जातिवाद का समूल नाश।
हम जातिवाद में बट करके अपने देश को कमज़ोर करने का कार्य ना करें, ऐसा उनका संदेश था। मुझे लगता है आज के समय में ये तीनों चारों संदेश एक सोसाइटी के लिए, समाज के लिए, युवाओं के लिए एक बेहतर संदेश है। इसके ऊपर और चिंतन करें और आगे बढ़ें। ऋषि दयानंद के बारे में जानने के लिए आप एक नंबर पे कॉल कर सकते हैं, बड़ा सरल नंबर है। उनके जीवन, उनके कार्य, उनकी पुस्तकें, उनकी सिद्धांत और उनकी जीवन की प्रमुख घटनाएं, उनका लेखन आदि सब कुछ आपको एक ही स्थान पर मिल जाएगा। एट डबल फोर सेवन दो सौ दो सौ, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ, eight four four seven two zero zero two zero zero. Miss call करेंगे, आपके पास ऋषि दयानंद के जीवन का पूरा लिंक प्राप्त हो जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं, मैं आपका पुनः बहुत बहुत आभार करता हूँ। आप आए, आपने इन चर्चाओं को लोगों तक पहुँचाने का क्रम रखा। पुनः पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।